आज बात करते हैं शनी खाना नमबर तीन शनी खाना नमबर तीन में हो तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा जिदी सवाब का होता है लेकिन उस जिद में वो अपना नुकसान कर बैठता है शनी तीन के समय अगर खाना नमबर नो और खाना नमबर ग्यारा खाली हो तो ये शनी बहुत ही उत्तम प्रभाव देता है और ये बुद्ध के फल को भी बहुत बढ़िया कर देता है अगर नो और ग्यारा खाली हो अगर खाना नमबर नो और ग्यारा में उसके मित्र ग्रह बैठे हो तो वो अपना जो अच्छा असर है वो उन ग्रहों में मिला देगा लेकिन क्योंकि ये खार नमबर 3 जो है ये ये दुनिया से चले जाने का भी है खार नमबर 11 से जो दोलत आएगी वो खार नमबर 3 से चली जाएगी तो शनी जहां पे क्योंकि शनी का एक सिधानत है शनी जिस घर में बैठता है उस घर की वरिद्धी करता है तो यहां पर वो एक तरह से जो जाने वाली जाने वाला है उसकी वृत्ती कर देगा पैसा आएगा कम जायेगा ज्यादा इसलिए पंडेजी ने शनी कानकान मभा तीन में नगत धंदौलत से उसको जाजचा है और वहाँ पर ये कहा गया है कि इस व्यक्ति के पास नगत दंदोलत की कमी रहेगी बैंकों में चाहें लाकों रुपी आ हो लेकिन जेव इसकी खाली ही रहेगी अब शनी जब खरना नमबर तीन में होगा तो ऐसा व्यक्ति जो है देखिए खरना नमबर तीन जो है वो मंगल से भी प्रफावित है और बुद्ध से भी बुद्ध की अपनी राशी है वहाँ पे बुद्ध की एनरजी भी है और वहाँ पे मंगल की एनरजी भी है मंगल नेकी इनर्जी लेकर के बैठा हुआ है और बुद्ध जो है अगर 9 और 11 दृष्टी से खाली है तो बुद्ध के इनर्जी भी यहां पर पॉस्टिव है अगर 9 और 11 खाली है तो फिर यहां पर शनी जो है बिजनस में बहुत जब्रसलाव देता है अगर ऐसे व्यक्ति की जो बहन होती है वो अगर यानि कि इस व्यक्ति का जीजा है तो अगर वो उसकी अपरी फैक्टरी है या लोहे का कारोबार है तो वो बहुत अच्छा चलेगा और अगर इसका भाई बीजनस करेगा तो वो मंदा पर भाव देगा क्योंकि वहाँ पर मंगर और बुद्ध जो है शत्रू और मस्नूई शनी खराव सभाव का बनता है शनी तीन के समय रहूर केतु की पीजिशन को भी देखना बहुत जरूरी होता है क्योंकि खानमबतीन जो है वो प्राकरम का है और शनी करम का स्वामी है तो जब करम और प्राकरम मिल जाएंगे तो फिर अपने आपी धनकी वरिद्धी होगी तो यहाँ पर मंगल के स्थिती भी देखनी जरूरी हो जाती है और यहाँ पर शनी जो है वो खाना नमबर 9 में और खाना नमबर 11 में अपनी दृष्टी रखेगा चाहे वहाँ पर काना नमबर 9 और 11 में कोई ग्रैब बैठा हो चाहे ना बैठा हो तो शनी की जब दृष्टी काना नमबर 9 पर जाएगी तो ऐसा विक्ति ग्यानवान भी होता है और सूजवान भी होता है लेकिन कुछ ऐसे करम कर बैठता है क्योंकि शनी की जो दृष्टी है खाना नमबर 12 पर चली जाएगी जो की गुरू का घर है और रोमा घर भी गुरू का है जड़ है जो जड़ में चली जाएगी और और वहां पे ऐसा विक्ति धार्मिक पर विक्ति का ज़्यादा हो जाएगा लोगों का भलागा जादा कर देगा फ्री में लोगों के काम बहुत ज़्यादा कर देगा जिससे उसको धन्की कमी आ जाएगी और इसलिए यहाँ पर शनी को अगर थोड़ी सी शनी अगर तीसरे खर में हो जिस व्यक्ति का थोड़ा का चलाक बन जाए और थोड़ा तेज तरार भी बन जाए मंगल के नर्जी को अगर वो बरकरा रखेगा तो बढ़िया रहेगा शनी खाना नमर 3 के समय अगर व्यक्तिidentified? हनुमा जिसा का पार्ट करता है अगर वो दिन में तीन बार कर लेता है एक सुबह और एक जब बारा से दो मंगल का टाइम होता है उस वक्त और एक जब शनी का समय होता है शाम को आठ बजे साथ बजे से आठ बजे से लेके रात के ग्यारा बजे तक का तो अगर तीन समय में वो हनुमा चिलिसा का पाट कर लेता है और अंधिरे कमरे में बैठ कर लेता है यहां पे सिर्फ मॉबाइल की या छोटा सा बलब लगा हो तो उस रोशनी में वो मंगल को अगर कायम कर लेता है वहां पे तो फिर शनी जो बहुत अच्छा फल देता है क्योंकि यहां पर अगर मंगल के नर्जी भी क्रियाट कर लेता है क्योंकि बाजुबल से है, बाजुबल का स्वामी है मंगल, अगर यहां पर मंगल को भी कायम कर देता है, तो फिर मंगल और शनी मस्नुई उच्चराहू का परभाव देते हैं, जो कि बुद्ध का मित्र है, और यहां पर बुद्ध बहुत जवर्दस्वल देता है, बीनस को बढ़िया कर देगा, अब शनी जो है वो मकान का करकिया है, अगर ऐस वेक्ति का मकान चौरस होगा, हर तरफ से यह बहुत अच्छा होगा अगर स्क्वेर दुकान होगी तो उस दुकान में कारोबार भी बहुत चलेगा तो यहां पर शनी वाला जो व्यक्ति है अगर वो गुद्ध को कायम रखे मादुर्गा की उपासना करें अगर कंजकों की सेवा करें दुर्गा चलिसा का पाठ करें और कंजक पूजन करता रहे तो यहां पर शनी बहुत यह बढ़िया परभाव देगा इसी के साथ साथ शनी जब खरनमबत तीन में होता है तो इसके जो मसनुई मंगल और भुद्ध है वो बनते हैं तो यहां पर मंगल का और भुद्ध को कायम करके उसके बाद अगर शनी तो आगले घर पीछे़ी चोड़ाया तो जब अगले घर में गया तो उसको अपने घर आई को देखा तो वहां से शनी जो है वो अपने गुरू को जरूर बनाता है और गुरू की सेवा जरूर करता है उसके बाद खान नमर ग्यारा जो है वो धर्म की अदालत है तो ऐसा व्यक्ति जो है वो किसी का जो कारे होता है उसका फैसला जैसे कोई किसी का कुछ जगडा हो गया या कुछ इस तरह का कोई परतान भी बन सकता है कमेटि का परतान बन जाएगा या किसी प्रिटिकल पार्टी का सेक्टरी या परतान बन जाएगा लेकिन उसमें कोई वो फाइदा इतना नहीं ले सकता है क्योंकि मंगल और बुद्ध की अनरजी के कारण वो व्यक्ति थोड़ मैंड होने के कारण इस तरह की बातों में वो पिछे रह जाता है तो उसको यहां से शनी तीसरे घर में उसकी तीसरी दिरिश्टी जो है वो पांचवे घर पे भी जाएगी जो कि संतान का भाव है तो संतान उसकी आलसी हो सकती है यहां उसकी संतान की जो पड़ाई है उसमें रुकावट हो सकती है अगर यहां पर शनी अच्छा हुआ नेक हुआ नेक सबाब का हुआ राओ गेतु की पिजिशन के एकॉर्डिंग ली तो फिर उसका जो उसकी जो संतान होगी वो मैथ में और इंग्लिश में और साइंस में बहुत तेज होगी इंग्लिश मैथ और साइंस में उसके नमबर बहुत बढ़ी आएंगे शनी तीन वले के बच्छे के अगर नेक हुआ तो उसके बाद शनी की नौमी द्रिश्टी खाना नमबर साथमी द्रिश्टी खाना नमबर नो पर जाएगी तो ऐसे व्यक्ति जो है वो जुडिशिरी में जा सकता है लीगल केसी जो है एड़ोकेट बनते हैं उसमें जा सकता है और जो लीगल डिए डिस्टी टॉर नी बनते हैं डिप्टी टॉर नी बनते हैं वो उसमें जा सकता है अच्छा लॉयर भी बन सकता है अच्छा डॉक्टर भी बन सकता है अगर डॉक्टर बनेगा तो फिर वह चीर फाड का डॉक्टर सर्जन बन सकता है शनी खरण नंबर तीन के समय उसकी जो नौवी दिरिष्टी है जो लाल किताब की दिरिष्टी है ग्यार में खरने पर जाएगी तो धरम की दालत बनकर वह फैंसला करने का मालिक भी बन जाता है जैसे मैंने आपको पताया कि जज्ज भी बन सकता है साव्यक्ति लेकिन जज्ज बनने के लिए वहां पर हमें गुरू की विशन और सूर्य की को भी देखना पड़ेगा और बार में भाव पर शनी की दस्वीं द्रिष्टी से वहां पर पर प्रस्पति और राहू की एनरजी भी है जिसको शनी देखेगा क्योंकि खर्ण नबर तीन और बारा आपस में चार दसकी मित्रता के उपर संबंद रखते हैं अगर वहां पर क शनी की मदद भे होगा अगर दुश्मन ग्रह है तो फिर शनी जो है अपनी उम्बर में उस ग्रह से दुश्मनी का परताब करेगा तो शनी का यहां पर विशलेशन मैंने आपको बता दिया और शनी जिसका था नमबर तीन में होता है उसके घर के आसपास रेलवे स्टेशन या रेलवे लाइन ऐसी चीज़ें या कोई फैक्टरी होगी जहां पर बड़ी-बड़ी मिशीनों की आवाज आती होगी इस तरह की चीज़ भी देखी गई है शनी नमबर खाना नमबर तीन के समय ऐसा व्यक्ति के जो जूते होते हैं फटे होते हैं फटे जूते पाने डा कपड़े डाले होंगे लाइट रगए कबड़े असको कुछ इतना शौंग नहीं होता सजने सवरने का शौंग इसको बहुत कम होता है आल्सी सब्बाब का भी होता है काम चाहें बाइकर करने का लेकिन उसमें आलसपन साब को नजर आएगा ऐसे व्यक्ती में जिसका मेरे पाद थोड़ी पैसे की कमी होगी है मैं ले कि आता हूं यहां शनी खरणब बतीन वारत जब भी कोई पैसे खर्च करेगा वो एट्यम से निकाल करेगा जब भी उसको कोई खर्चा आ जागा अचानक से तो इसको एट्यम पे या बैंक में या इस तरह किसी के पास जानफ करवाता है और रिजल्ट कम देता है किताब में पंडे जी ने एक जगा बोला गया है कि केतु खरना नमबद 10 में हो ऐसा क्यों बोला गया है देखिए रहूर जो केतु होते हैं वह केंदर स्थानों में शनी के अनुसार जो ग्रह वहां पर उच्छ का या उसके अनुसार फल केतु करना नमबद 10 में होगा तो मंगल जो है मंगल के अनुसार केतु का फल मिलेगा के तुक अगर मंदा प्रवाब भाव यहां तो कि एड़त जिए तो इस लिए वहां पर तो जो मंगल मंगल का उपाई जो मैंने पहले एक जाहरा के लिगा तो यहां पे साथी ग्राइव बन जाते हैं इसलिए पंडी जी ने बुला कि शनी तीन के समय गर केतू दसमें होगा तो साथी ग्राह होने के करण शनी और केतू दोनों बन जाएंगे और ऐसे व्यक्ति के मकान बहुत बनेंगे कि यह था शनी का विशलेशन बाकी गलती बताने वाला मददगार दोस्त होगा आप सबका बहुत बहुत धन्यवादी अपनी तरफ से शनी की विवेचना की और बाकी दोस्तों से भी परातना है कि वह इसके ओपर अपना विचार जरू है कर दो बाकी आताने है झाल